Finally, Rolls Royce ने अपनी पहली इलेक्ट्रिक कार, इस्पेक्टर लौंच कर दी है अब Rolls Royce की गाड़ी है तो भोकाल तो मचाएगी और एक बार चार्ज करने पर ये कितना चलेगी क्या रखी गई इस कार की ये मत और क्या ये कार, Elon Musk की Tesla कार को बरबाद कर देगी कुछ बेहतरीन सा बताएंगे पर इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब कीजिए रॉल्स रॉयस की पहली इलेक्ट्रिक कार का नाम है स्पेक्ट्रिक जिसका मतलब होता है काली छाया अब रॉल्स रॉयस वाले अपनी गाड़ियों के नाम भूतों के नाम पर ही रखते हैं ये गाड़ी 18 फीट लंबी है इलेक्ट्रिक कार की सक्सेस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि एक बार चार्ज करने पर वो गाड़ी कितना चलेगी ऐसे में रॉल्स रॉयस ने सब को चीर दिया है और इनकी गाड़ी एक बार फुल चार्ज करने पर लगबग साड़े 500 किलोमेटर चल रही है जहां एक तरह फिलान मस्क अपनी टेसला कार्ज से पूरी तरह चाने का सोच रहे है ऐसे में रॉल्स रॉयस की गाड़ी बहुती जबरदस्ट फीचर लेकर आई है और अगर बात कीजाए इसकी कीमत की तो इसका एक शोरूम प्रैस 3.20 लाख रुपे रखा गया है ऐसे में रॉल्स रॉयस टेसला कार्ज को अपनी कीमत की वज़े से जादा नुकसान नहीं पहुचा पाईगी